चले question 6.2 solve करते हैं सो इस question में हमारे पास ये trust है इसके members के force determine करने है और उस force की nature क्या है वो हमें पता करने है whether वो tension में है या फिर compression में तो चले इसे हम लोग solve करते है तो इस question को solve करने के जो basic steps है वो ये रहे सबसे पहले तो हमें पूरी trust की free body diagram ड्रॉख करनी है उसके बाद locate a joint connecting only two members and draw the free body diagram of its spin फिर joint के recording हम लग free body diagram बनाएंगे और ये सारे process है जो कि है locket a joint where the force in only two force of the connected members are still known अब हमें वैसे joints की तरफ move करना है जहां पर at least two force members connected हो जो कि अभी भी unknown हो इस process को हम लोग repeat करते जाएंगे जब तक कि हमारे सारे trust का force की value पता नहीं हो जाती and last one note that the choice of first joint is not unique ऐसा नहीं है कि आप जो joint चूज कर रहे हो यूनिक है आप कोई दूसरा भी कर सकते हो इसकी फिर बाडी डाइग्राम ड्रा करते हैं इसकी फिर बाडी डाइग्राम ड्रा करते हैं कि अगर्डा करें दो कि अगर्डा कर दो कि अगर्डा करें कि अगर्डा करेंग्रा में बेसिकली हम लोग जो भी एक्स्टर्नल फोर्स लग रहे हैं उन्हीं रिप्रेजेंट करते हैं तो जो इसमें फोर्स लग रहे है सबसे पहले तो 1200 न्यूटन इसकी डिस्टन्स यहां से 275 मीटेर है यहां पर रोलर सपोर्ट लग रहा है सी पॉइंट पे तो हम इसे RC यानि रियक्शन आफ पॉइंट C से रिप्रेजेंट करते हैं यहां पर हिंग जोइंट है भी पॉइंट है तो हम यहां पर रियक्शन लिख देते हैं रियक्शन आफ रोफ बी अलाउंग य डियरेक्शन आफ रोफ बी अलाउंग एक्स डियरेक्शन यहां से यहां की दिस्टन्स 500 मेटर है यह 400 मेटर है सारी आहम हम है तो हमने फ्री बाड़ी राइग्राम बना लिये अब कॉश्चन साल्व करते हैं एंटायर बाड़ी पर हम लोग सबसे पहले मौवमेंट निकाल लेते हैं तो मैं पॉइंट बी पर मौवमेंट निकाल रहा हूं यह रहा पॉइंट भी तो मैं इसके अलांग मौवमेंट निकालने जा रहा हूं तो चलिए देखते हैं कि मौवमेंट कैसे निकलेगा पॉइंट भी के रहा हूं सबसे पहले जो फोर्स है वो है 1200 निकाल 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 रहा हूं क्लाक वाइस नेगेटिव ले रहा हूं आप पॉइंट भी कंसिडर्ट कर सकते हों बट एंसर सेम आएगी तो मौमेंट अलांग बी माइनस अफ ट्वल हंड्रेड कि चâteमी बीयने ऱ सकते हो माइना तर्वी निकांस ट्वे। पर्पर्कंश सर्पर्पंडिकृर्ड को ड्रॉइंट रहा हूं था निकाल प्रॉइंट लाइने य।.. निकाल रखिव टूर्थर्फियं द्युट कर अंसर्संट while अलांग भी जो प्लस आफ आर सी इंटो फोर हंट्रेड़ एकुल्स टू जीरो इन दोनों को हम कंसिडर नहीं करेंगे क्योंकि हम जिस पॉइंट पे निकालते हैं मोमेंट उसके अलांग जो भी फोर्स लग रहे होते हैं उनकी वैल्यू जीरो होती है चले इसे सॉल्व करते ह हैं इसे सॉल्व करने के बाद हमें एक्षिन फोर्स जो सी पॉइंट पे लग रहे हैं उनकी वैल्यू आती है 2700 बाड़े पे जो एक्स डिरेक्षिन में जो भी फोर्स लग रहे चले हैं उनकी वैल्यू टिटर्माइन करते हैं सो सिग्मा एक्स इक्वल्स जीरो एक्स डिरेक्षिन में सिर्फ रेक्षिन फोर आफ बी एक्स लग रहा है तो हम इसे निकालते हैं सो आफ बी एक्स इक्वल्स टो जीरो नाव फोर्से जो वाई डिरेक्शन में लग रहे हैं उन्हें निकालते हैं सिक्मा एफ ओफ वाई कुछ तो जिरो तो वाई डिरेक्शन की अलोंग जो भी फोर्से लग रहे हैं आप फीगर के कार्डिंग देख लो सबसे पहले माइनस ओफ 12100 Okay Then Reaction Force Rc Plus of Rc And R By अचलि इस शॉल करते हैं तो आर अफ बी वाइ इकल्स तो 1200-2700, so R of By equals to –1500N, this is the value of reaction force पॉइंट भी एलाउं वाई डिरेक्शन अब हम जॉइंट बी की और मूव करते हैं जॉइंट बी की हम स्थी बाडी डाइग्राम बना लेते हैं सो यह जॉइंट भी है सो इसके कार्डिंग हम फ्री बाडी डाइग्राम जॉइंट भी की बना रहे हैं तो सबसे पहले जो फोर्स लग रही है जॉइंट भी पर वह है फ उफ बसे लगरि यह है एफ दर की और लगरी है एफ अफ जॉइंट भी है एफ इदर रिक्शन फोर्स र व बस लगरी है एदर रिक्शन इसकी वैल्यू मैनस फिप्टीन हंट्रेट है एज एफ अफ एवी इंकलेशन पर है तो इसकी कुछ एंगल होगी तो हम लोग वह एंगल डिटल्माइन करते हैं इसकी लेंथ 375 mm और इसकी 900 mm so 10 of theta equals to 375 divided by 900 theta equals to 10 inverse 375 divided by 900 theta equals to 22.62 so is theta की value 22.62 है चली इसे solve करते है x and y direction है so sigma fx equals to 0 so f of a b along direction so cos 22.62 plus of fb equals to 0 minus 3901 cost 22.62 equals to f of bc so f of bc equals to 3600 and compression f of a b की value जो हमने यहां लिख्की है वो हमें y direction से मिली है so पहले हमें वहीं निकालना था लेकिन मैंने पहले इसे निकाल रखा था तो मैंने यहां पर what could you go in y direction f of y equals to 0 okay f of a b sign of 22.62 plus of r of b y equals to 0 ok so f of a b equals to 1500 divided by sign of 22.62 equals to three nine hundred intention so this was value is this now we move to joint c at joint c let's draw the free body diagram at joint c so this is point c okay this is r of b x reaction force direction for r of c and f of b c which values is 3600 newton okay okay शीली हम लोग इसकी एंगल निकालते हैं थीटर की वली सो यहां से यहां के दिस्टेंस है 375 mm and this is 500 mm so tan of theta equals to 375 divided by 500 theta equals to tan inverse 375 divided by 500 so theta is equals to 36.8 so to 6 तो चल्याव इसे solve करते हैं so a out of b x नहीं होगा कि इदर को कोई forces में लग रहे है कि इदर को कोई forces में लग रहे है इसाल करते हैं sigma fx equals to 0 so minus of 108 plus f of a c cos 36.86 equals to 0 so f of a c equals to minus of 3600 divided by cos of 36.86 so f of a c equals to 4500 in compression कि अच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्